प्रिय भाई और बहनों, हमारे कार्यक्रम बाइबल बोलती है में हम उन सवालों का जवाब ढूंढेंगे जो हमारे दिमाग में अक्सर गूंजते रहते हैं। इन सवालों का जवाब हम अपने बाइबल में पाएँगे। आज का विषय है मृत्यु, मनुष्य का मृत्यु। हमारे कार्यक्रम के सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। हमारा आज का विषय है मृत्यु और हमारा कार्यक्रम का नाम है बाइबल बोलती है। आज हमारे साथ है पास्टर डेविड, जो हमें हमारे सवालों का जवाब बाइबल में से देंगे। पास्टर डेविड, हम आपको स्वागत करना चाहते हैं।
नमस्कार, धन्यवाद।
आप कुछ बोलना चाहेंगे? आप यहाँ पर आए हैं, आपको कैसे लग रहा है?
आ, मैं बहुत खुश हूँ और उम्मीद करता हूँ कि जो भी आज आपके और हमारे प्रश्न हैं उसका जवाब हमें बाइबल में से ज़रूर मिलेगा।
जी, हम भी बहुत खुश हैं कि आप यहाँ पर आए। और जैसे कि मैंने बताया पहले, हमारा आज का विषय मृत्यु है, मनुष्य का मृत्यु। क्या आप हमें ये बता सकते हैं मृत्यु क्या है?
देखिए, मृत्यु के विषय में बाइबल हमें बताती है। सबसे पहले बाइबल में मृत्यु का जिक्र जो है वो परमेश्वर ने किया, क्योंकि जब परमेश्वर ने आदम और हवा को बनाया तो उन्हें अदन की वाटिका में रखा और परमेश्वर ने आदम और हवा को बनाने के बाद उनसे कहा था कि उस पेड़ के फल को मत खाना जिसके लिए मैंने तुझे मना किया है, और अगर तू उस पेड़ के फल को खाएगा तो निश्चय मर जाएगा।
जी।
हम देखते हैं कि इस तरीके से पहली बार परमेश्वर ने मृत्यु का वर्णन अपने धर्मशास्त्र में किया है। लेकिन जैसा कि आपका विषय है कि आज हम मानव की मृत्यु के विषय में देख रहे हैं, तो मानव की मृत्यु के बारे में बाइबल हमें बताती है कि मानव की मृत्यु दरअसल एक शारीरिक दशा है। अगर हम अय्यूब की पुस्तक में देखें, उसका चौदह अध्याय और उसके बारहवें पद में लिखा है कि मनुष्य लेट जाता है और फिर नहीं उठता। और एक नींद के बारे में हमें बताया गया है कि मृत्यु एक नींद के जैसी है। और इसे दाऊद ने भी अपनी पुस्तक में लिखा है कि मनुष्य को मृत्यु की नींद आती है।
जी।
तो हम देखते हैं कि बाइबल हमें मृत्यु के बारे में बताती है कि मृत्यु दरअसल एक शारीरिक दशा है जिसमें जब एक इंसान पहुंच जाता है तो फिर उसके बाद वो शारीरिक रूप से उस स्थिति में आ जाता है जिसे हम मृत्यु कहते हैं। तो बाइबल के अनुसार मृत्यु नींद के समान है, लेकिन वो नींद जिसमें से इंसान फिर दोबारा नहीं उठता। तो मृत्यु एक शारीरिक दशा है।
पास्टर डेविड, मृत्यु का कारण क्या है?
देखिए, अगर हम मृत्यु के कारण को ढूंढें तो अलग-अलग लोगों में अलग-अलग मान्यताएं हैं, लेकिन बेसिकली अगर हम मृत्यु की बात करें तो जब कोई व्यक्ति मरता है तो उसके कई कारण होते हैं। अगर हम Death सर्टिफिकेट की बात करें कि जब किसी को मृत्यु का प्रमाण पत्र दिया जाता है तो उसमें डॉक्टर उसकी मृत्यु का अलग-अलग कारण बताते हैं। कोई बीमारी की वजह से मरता है, कोई हार्ट अटैक की समस्या से मरता है, कोई एक्सीडेंट की वजह से मरता है और कोई नॉर्मल Death जिसे हम सामान्य मृत्यु कहते हैं उससे भी मरता है।
जी। जी।
लेकिन अगर हम बाइबल में देखें तो बाइबल हमें मृत्यु के विषय में बताती है कि मृत्यु के बेसिकली एक मूल कारण है जिसे हम दो भाग में देखते हैं।
जी। हम्म।
पहली बात तो मृत्यु मनुष्यों के जीवन में इसलिए आई क्योंकि उन्होंने परमेश्वर की आज्ञा को नहीं माना, और जब परमेश्वर ने उनसे कहा तो उन्होंने उस बात को ना मानते हुए वो काम किया जो परमेश्वर ने उन्हें करने से मना किया था, और इसका परिणाम हम देखते हैं मृत्यु के रूप में आया। तो दूसरी बात कि मृत्यु का कारण बाइबल के हिसाब से पाप है, क्योंकि बाइबल हमें बताती है रोमियो छः और उसके तेईसवें पद में कि पाप का परिणाम मृत्यु है। तो हम देखते हैं कि जब परमेश्वर ने बताया मनुष्यों को कि वो फल नहीं खाना, उन्होंने उसे खाया, तो एक तरीके से परमेश्वर की आज्ञा का उल्लंघन किया, और आज्ञा का उल्लंघन पाप को उत्पन्न करता है और पाप जो है वो मृत्यु को लेकर आता है।
जी।
तो बाइबल के हिसाब से मृत्यु का कारण पाप है।
अच्छा, तो फिर पाप की वजह से मृत्यु आई, पर ईश्वर ने उन्हें कहा था कि जब आप ये फल खाओगे आप मर जाओगे, पर जब उन्होंने खाया वो नहीं मरे, तो इसका क्या कारण है?
देखिए, ये प्रश्न काफ़ी समय से लोगों को परेशान करता है कि परमेश्वर ने आदम से कहा था कि जिस दिन तू उस फल को खाएगा तो तू मर जाएगा, और हम देखते हैं कि उस दिन शैतान ने जब हवा को बहकाया सांप के माध्यम से, तो हवा से उसने कहा था कि तुम निश्चय नहीं मरोगे। और अगर हम देखें कि फल खाने के बाद जो परिणाम आए उसमें हमने ये देखा कि आदम लगभग साढ़े नौ सौ साल की उम्र में मर गया। इसका मतलब यह है कि निश्चय उस दिन तो आदम नहीं मरा जिस दिन उसने वो फल खाया, लेकिन उसका परिणाम उसके सामने लगभग साढ़े नौ सौ साल के बाद आया।
जी। जी।
तो इसलिए हम ये कहते हैं कि बाइबल जो कहती है वो बिल्कुल सत्य है।
जी।
और बाइबल मूल रूप से मृत्यु को दो तरीके से हमारे सामने प्रकट करती है। पहली तो आध्यात्मिक मृत्यु और दूसरी शारीरिक मृत्यु।
आदम ने जिस दिन फल खाया, परमेश्वर की दृष्टि में आध्यात्मिक रूप से वो उसी दिन मर गया, लेकिन शारीरिक रूप से उसे मरने में समय लगा, लेकिन निश्चय वो मरा। और इसलिए जब वो मरा तो शैतान का वो स्टेटमेंट जो उसने हवा को के सामने कहा था कि तुम निश्चय नहीं मरोगे, वो झूठा साबित हुआ। तो हम देखते हैं कि जो बात परमेश्वर ने कही थी कि तुम अगर उस फल को खाओगे तो मर जाओगे, तो निश्चय मृत्यु मनुष्यों के जीवन में आई। तो हम ये मानते हैं कि परमेश्वर जो कहता है वो बिल्कुल सत्य है और बहकाने का और गलतफहमियों को उत्पन्न करने का काम शैतान का है। जैसे आज भी कई लोगों के दिमाग में ये बात है कि आदम ने फल खाया और वो नहीं मरा, लेकिन आदम मरा, कुछ समय के बाद मरा, लेकिन मरा। इसलिए हम ये कहते हैं कि बाइबल हमें बिल्कुल सत्य बताती है कि पाप के वजह से मृत्यु आई।
आपने आ, आदम के मरने के बारे में बताया, वो था कुछ सालों के बाद। आपने बोला कि दो टाइप के मृत्यु होते हैं, तो फिर आप दूसरे टाइप के बता सकते हैं।
देखिए, बाइबल हमें बताती है कि दूसरी मृत्यु भी है और जो दूसरी मृत्यु है वो हमेशा की मृत्यु है। पहली तो शारीरिक मृत्यु है और दूसरी जो है वो आत्मिक मृत्यु है। इसको समझने के लिए हमें परमेश्वर की सृष्टि को समझना पड़ेगा, क्योंकि जब परमेश्वर ने मनुष्यों को बनाया तो वो मनुष्य परमेश्वर के जैसा था। और परमेश्वर कैसा है ये बात हम जानते हैं कि वो अमर है, वो कभी मरने वाला नहीं।
पास्टर डेविड, हम इसी विषय पर और बात करेंगे पर थोड़ी देर के बाद। दर्शकों, कहीं जाइएगा मत, हम फिर हाजिर होंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। आपका फिर स्वागत है हमारे कार्यक्रम बाइबल बोलती है में। हमारा आज का विषय है मृत्यु, मनुष्य का मृत्यु। पास्टर जी, आप हमें दूसरे मृत्यु के बारे में बता रहे थे।
जी हाँ, हम बात कर रहे थे दूसरी मृत्यु की। बाइबल हमें दो तरह की मृत्यु के बारे में बताती है। पहली तो शारीरिक मृत्यु और दूसरी आत्मिक मृत्यु, जिसे हम दूसरी मृत्यु भी कहते हैं।
जी।
बाइबल हमें कहती है कि उनसे मत डरो जो शरीर की हानि करते हैं, किंतु उनसे डरो जो शरीर और प्राण दोनों का नाश करते हैं।
जी।
और इसलिए जो दूसरी मृत्यु है, जिसके बारे में बाइबल कहती है कि जो लोग पाप के भागीदार रहेंगे वो लोग दूसरी मृत्यु के भागीदार बनेंगे, जो आग और गंधक से जलती हुई झील है उसमें डाले जाएंगे।
जी।
इसलिए हम मसीह लोग विशेषकर दूसरी मृत्यु के बारे में ज़्यादा चिंतित होते हैं। तो बाइबल हमें दो तरह की मृत्यु के बारे में बताती है, पहली शारीरिक मृत्यु और दूसरी हमेशा की मृत्यु।
मरने पर व्यक्ति की स्थिति क्या होती है?
देखिए, ये प्रश्न जो आपने किया है ये बहुत अच्छा प्रश्न है और गंभीर भी है, क्योंकि इस विषय में लोगों की अलग-अलग मान्यताएं हैं। लोग सोचते हैं कि मरने के बाद इंसान कहीं चला जाता है। कई लोगों की ये मान्यता है कि वो जो है अलग-अलग तरह की आत्माओं में परिवर्तित हो जाता है।
जी।
कुछ लोग सोचते हैं कि वो नर्क में चला जाता है। अलग-अलग विश्वास में अलग-अलग मृत्यु के बारे में मान्यताएं हैं, लेकिन बाइबल हमें बताती है कि मृत्यु के बाद मानव की दशा कैसी होती है। ये बहुत स्पष्ट तरीके से हमारे समझने का विषय है, क्योंकि बाइबल में जब हम पढ़ते हैं तो बाइबल हमें इसके विषय में बहुत गंभीरता से बताती है। बाइबल कहती है कि मरने के बाद एक मनुष्य का जो सोचने और समझने की शक्ति होती है वो ख़त्म हो जाती है। बाइबल हमें यह भी कहती है कि मरने के बाद इंसान का प्रेम, उसका ढा, उसकी ईर्ष्या सब कुछ उसके साथ समाप्त हो जाती है। और बाइबल हमें यह भी सिखाती है कि एक व्यक्ति जो मर जाता है वो फिर उसका स्मरण मिट जाता है।
जी।
और बाइबल ये भी बताती है कि एक व्यक्ति जो मर जाता है वो मरने के बाद फिर परमेश्वर की यहाँ की स्तुति नहीं कर सकता। इसलिए इस विषय में बाइबल बहुत स्पष्ट तरीके से हमें बताती है कि एक व्यक्ति जो मर जाता है उसकी चेतनाएं, उसके स्मरण शक्ति, उसके सोचने विचारने की शक्ति, उसकी कल्पनाएं सब समाप्त हो जाती हैं। इसलिए मृत्यु एक ऐसी दशा है जो बिल्कुल स्थिर व्यक्ति को कर देती है।
जी।
यानी एक व्यक्ति जो मृत्यु को प्राप्त करता है फिर उसको कुछ भी स्मरण नहीं रहता, उसको कुछ भी याद नहीं रहता। और बाइबल इस विषय में हमें बताती है कि जो मर जाता है फिर वो मरने के बाद, जैसा कि सृष्टि के समय हुआ था कि परमेश्वर ने मिट्टी को लेके मनुष्यों के अंदर जीवन का सांस होगा, मृत्यु में यही उल्टा हो जाता है कि जब मर जाता है तो सांस परमेश्वर के पास चली जाती है और शरीर जो है वो मिट्टी में वापस मिल जाता है।
जी। मरने के बाद क्या व्यक्ति फिर दोबारा जी सकता है?
निश्चित ये ही हमारा विश्वास है और मसीह लोग इसी विश्वास के आधार पर अपने जीवन को व्यतीत करते हैं। ये प्रश्न सदियों से मानव समाज को परेशान करता आया है और जब हम आध्यात्मिक रूप से इस प्रश्न को देखते हैं तो हम ये विश्वास करते हैं कि हम दोबारा जी सकते हैं, क्योंकि बाइबल ऐसा हमें बताती है।
जी।
लेकिन जब हमारा अपना कोई व्यक्ति हमसे मृत्यु के द्वारा बिछड़ जाता है तो हम शायद इस बात को बहुत मुश्किल से मानते हैं।
जी।
जैसा बचपन में जब मैं था और मेरे अपने प्रियजन मृत्यु के द्वारा मुझसे बिछड़ गए, तो ये मानना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो गया था कि जो लोग मृत्यु के द्वारा मुझसे दूर हो गए हैं उनको मैं दोबारा देख सकूंगा। लेकिन बाइबल हमें बताती है और बाइबल इसके विषय में बहुत स्पष्ट हमें बताती है। और मैं चाहूँगा कि इस विषय में मैं आपके सामने बाइबल में से एक पदस्थल को पढ़ूँ जो हमें मिलता है यूहन्ना की इंजील, उसका पाँचवा अध्याय और उसके 28 और 29वें पद में।
जी, ज़रूर। जी।
यहाँ बाइबल कहती है, इससे अचंभा मत करो, क्योंकि वो समय आता है कि जितने कब्रों में हैं उसका शब्द सुनकर निकलेंगे। लेकिन उनतीस शब्द में, उनतीसवीं आयत भी आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ।
हम्म, जी।
ये कहती है, जिन्होंने भलाई की वे जीवन के पुनरुत्थान के लिए जी उठेंगे, और जिन्होंने बुराई की वे दंड के पुनरुत्थान के लिए जी उठेंगे। इसका मतलब है कि हम दोबारा जिएंगे और मरने के बाद जितने लोग कब्र में हैं, जब वो प्रभु यीशु मसीह का शब्द सुनेंगे तो वो जी उठेंगे। जैसा बाइबल में हमें वो कहानी जो प्रभु यीशु मसीह के बारे में हमें बताती है कि जब प्रभु यीशु मसीह का मित्र लाजर मर गया था तो प्रभु यीशु मसीह उसके कब्र पे गए और बाहर से उन्होंने उसे आवाज़ दी और वो आवाज़ सुन के लाजर बाहर आ गया।
जी।
लेकिन वो तो एक शारीरिक दशा, मृत्यु थी, नींद थी, जिससे प्रभु यीशु मसीह ने अपने दोस्त को जलाया था।
हम्म।
लेकिन ये स्थिति होगी जब प्रभु यीशु मसीह हमें आवाज़ देंगे तो ये हमेशा के लिए हमारे लिए जागने का समय होगा।
जी।
लेकिन एक बात मैं स्पष्ट कर दूं, मृत्यु में से जो लोग जागेंगे वो दो तरह के लोग होंगे। पहला तो जो लोग अच्छे काम करते हैं, जो बाइबल के अनुसार अपने जीवन को जीते हैं, वो लोग हमेशा के जीवन के लिए जागेंगे। और जो लोग बुराई करते हैं, बुरे कामों में रहते हैं, वो लोग परमेश्वर के उस दंड के लिए जागेंगे जो परमेश्वर के वचन के अनुसार उसकी पुस्तक में लिखा है। तो निश्चित जो लोग कब्रों में हैं वो एक दिन ज़रूर जीवित होंगे।
तो आप ये कह रहे हैं कि एक दिन सब जी उठेंगे, पर वो दू-, हमें उस दूसरे, अ, मृत्यु से डरना है।
निश्चित एक दिन परमेश्वर के लोग दोबारा जी उठेंगे, लेकिन परमेश्वर के लोगों के सामने ये जो शारीरिक मृत्यु है, जो सत्तर या अस्सी साल के बाद हम सब मृत्यु में जाते हैं, उसकी हमें चिंता नहीं करनी है, बल्कि उस मृत्यु की चिंता करनी है जो हमें हमेशा की नींद में सुला सकती है, यानी हमेशा के विनाश की तरफ ले जाती है।
जी।
इस मृत्यु में तो हम में ये विश्वास है और ये आशा है कि हम दोबारा प्रभु यीशु मसीह में जब मरते हैं तो उसकी आमद पे फिर से जी उठेंगे। लेकिन अगर हम दूसरी मृत्यु के भागीदार बनते हैं तो फिर हमारे लिए पुनर्जीवन के लिए या अनंत जीवन के लिए कोई मौका नहीं मिलेगा। इसलिए हमें दूसरी मृत्यु के बारे में ज़्यादा चिंता करना चाहिए।
अच्छा, आ, आपने हमें बहुत अच्छे से बताया ये, आ, जवाब, और मैं बहुत डाउट में थी इसके बारे में, क्या होगा, क्या हम दूसरी मृत्यु से बच सकते हैं?
निश्चित हम दूसरी मृत्यु से बच सकते हैं, क्योंकि परमेश्वर का वचन कहता है कि जितने लोग प्रभु यीशु मसीह के ऊपर विश्वास करते हैं और परमेश्वर के वचन के अनुसार अपने जीवन को व्यतीत करते हैं, परमेश्वर उन्हें अनंत जीवन प्रदान करता है। परमेश्वर पिता प्रभु यीशु मसीह के माध्यम से हम सबको अनंत जीवन देना चाहते हैं और हमारे लिए ये बहुत खुशी की बात है कि अगर हम शारीरिक रूप से मर भी जाते हैं और हम परमेश्वर के ऊपर विश्वास करते हैं और एक अच्छा जीवन इस संसार में व्यतीत करते हैं जैसा परमेश्वर हमसे चाहता है, तो निश्चित हम दोबारा जी उठेंगे।
जी।
थैंक यू पास्टर जी इसके लिए। और मृत्यु एक ऐसी चीज़ है जिसके, जिससे हम बहुत डरते हैं, लोग बहुत डरते हैं। और हम इसी विषय में और बात करेंगे थोड़ी देर में। दर्शकों, आप कहीं जाइएगा मत, हमारा आज का विषय है मृत्यु, हम इसके बारे में और बात करेंगे पर एक छोटी सी ब्रेक के बाद। आपका फिर स्वागत करना चाहती हूँ हमारे कार्यक्रम बाइबल बोलती हूँ मैं। हमारा आज का विषय है मृत्यु, मनुष्य का मृत्यु। पास्टर जी, मैं आपसे और सवाल पूछना चाहती हूँ, मृत्यु के बाद हमारा क्या होगा?
देखिए, ये प्रश्न अक्सर हमारे मन में आता है कि मृत्यु के बाद हमारा क्या होगा।
जी।
बाइबल हमें बताती है कि मृत्यु के बाद हम लोग नींद में चले जाएंगे और मृत्यु जब हमारे जीवन में आएगी तो वो जीवन का समापन होगी, लेकिन वो इस संसारिक जीवन का समापन होगी। जिस दिन मैं मरूंगा उस दिन के बाद अगला पल मेरे लिए प्रभु यीशु मसीह में नए जीवन का होगा।
जी।
अगर मैं प्रभु यीशु मसीह में मरता हूँ तो बाइबल मुझे बताती है कि मैं प्रभु यीशु मसीह में दोबारा जी भी उठूँगा। और इस विषय में बाइबल हमें बहुत स्पष्ट तरीके से बताती है, जो मैं आपके सामने पढ़ना चाहूँगा।
जी ज़रूर।
आ, हम खोल सकते हैं पहला थिस्सलुनीकियों उसका चौथा अध्याय और उसकी तेरह और चौदह पद, ये दो पद मैं आपके सामने पढ़ूंगा।
जी।
ये बताती है कि हे भाइयों, हम नहीं चाहते कि तुम उनके विषय में जो सोते हैं अज्ञान रहो। सोते हैं मतलब जो मृत्यु की नींद में सोते हैं।
जी।
ऐसा ना हो कि तुम औरों की नाई शौक करो जिन्हें आशा नहीं। देखिए, संसार के लोग मरने के बाद लोगों के मृत्यु के ऊपर इसलिए रोते हैं क्योंकि उनको ये आशा नहीं रहती कि वो दोबारा उससे मिल सकेंगे। लेकिन हम मसीहों के पास ये आशा है कि जो हमारे प्रियजन हमसे बिछड़ गए हैं हम उनसे दोबारा मिलेंगे।
जी।
अब आपका प्रश्न था हमारा क्या होगा।
जी।
अगर हम मसीह यीशु में मरते हैं तो बाइबल बताती है क्योंकि यदि हम प्रतीति करते हैं कि यीशु मरा और जी भी उठा तो वैसे ही परमेश्वर उन्हें भी जो यीशु में सो गए हैं उसी के साथ ले आएगा। इसका मतलब यह है कि अगर हम मसीह में मरते हैं तो फिर हम दोबारा जी उठेंगे। इसलिए मृत्यु के बाद हमारा क्या होगा? मैं तो ये मानता हूँ कि मरने के बाद मुझे निश्चित है कि मैं परमेश्वर का दर्शन करूँगा। अगर आप अय्यूब की बात करें, बाइबल हमें बताती है कि अय्यूब की किताब में अय्यूब चौदह चौदह में अय्यूब कहता है कि यदि मनुष्य मर जाए तो क्या वो दोबारा जिएगा? ये प्रश्न उसके दिमाग में था, लेकिन इसी प्रश्न का जवाब वो अपनी पुस्तक में उन्नीसवें चैप्टर के छब्बीसवें, पच्चीस और छब्बीसवें आयत में कहता है कि मुझे तो निश्चित है कि मेरा छुड़ाने वाला जीवित है और वो पृथ्वी के अंत पे मेरे लिए खड़ा है।
जी।
और इसलिए वो कहता है कि मेरे शरीर के इस तरह नाश हो जाने के बाद भी, शरीर कब नाश होता है? जब मृत्यु आती है।
जी।
तो कहता है शरीर के इस तरह नाश हो जाने के बाद भी मैं शरीर में होके परमेश्वर का दर्शन करूँगा। इसका मतलब है कि परमेश्वर के लोगों को यह विश्वास है कि यदि हम मर भी जाएंगे तो ये शरीर में हम फिर दोबारा परमेश्वर का दर्शन करेंगे। इसलिए मेरे लिए मृत्यु नुकसान नहीं बल्कि लाभ है। और इसलिए पौलुस कहते हैं, संत पौलुस अपनी पुस्तक में, कि जीना मेरे लिए ठीक है लेकिन मरना मेरे लिए परमेश्वर में लाभ है। तो हमारे लिए मृत्यु दरअसल फ़ायदा ही है, क्योंकि जब हम मरेंगे तो हमारा विश्वास है कि परमेश्वर हमें नया जीवन देगा।
जी। आपने कहा कि जब हम मरेंगे परमेश्वर हमें नया जीवन देगा। परमेश्वर हमें कब ये नया जीवन देगा और कैसे देगा?
देखिए, ये विषय जो है बहुत ही सरल है, क्योंकि बाइबल बार-बार इसके बारे में कहती है कि जब यीशु मसीह आएंगे तब वो उन लोगों को जो प्रभु यीशु मसीह में मरे हैं अपने साथ नए यरूशलेम में लेके जाएंगे। और इसलिए वो समय हमारे लिए होगा कि हम मसीह यीशु के साथ दोबारा जिए जाएंगे। लेकिन बाइबल हमें इस विषय में बहुत स्पष्ट तरीके से बताती है। अगर हम यहेजकेल की किताब और उसका सैंतीसवां अध्याय और उसकी चंद आयतों को पढ़ें जो कि हमें मिलती है ग्यारह से, तो उसमें लिखा है, फिर उसने मुझसे कहा, हे मनुष्य के संतान, ये हड्डियाँ इसराइल के सारे घराने की उपमा हैं। और वह कहते हैं कि हमारी हड्डियाँ सूख गई और हमारी आशा जाती रही, हम पूरी रीति से कट चुके हैं।
जी।
यहाँ पे इसराइलियों की सूखी हड्डी, हड्डी कब सूखती है? जब एक व्यक्ति मर जाता है।
मर जाता।
और कहता है कि जो हड्डियाँ सूख गई हैं, जो इसराइली लोग थे, जब मरने के बाद वो कहते हैं अब हमें कोई आशा नहीं है, क्योंकि हमारी हड्डियाँ सूख गई, अब हमें कोई जीवित नहीं करेगा।
जी।
लेकिन परमेश्वर उनसे कहता है, वे कहते हैं कि हमारी हड्डियाँ सूख गई और हमारी आशा जाती रही, हम पूरी रीति से कट चुके हैं। इस कारण भविष्यवाणी करके उनसे कहे, परमेश्वर यहोवा यूँ कहता है, हे मेरी प्रजा के लोगों, देखो मैं तुम्हारी कब्रें खोलकर तुम्हें उनमें से निकालूंगा और इसराइल के देश में पहुंचा दूंगा। सो जब तुम, जब मैं तुम्हारी कब्रें खोलूं और तुमको उनमें से निकालूं, तब हे मेरी प्रजा के लोग, तुम जान लोगे कि मैं ही यहोवा हूँ। और ये बात हमें बहुत स्पष्ट तरीके से बताती है कि एक समय आएगा, जैसे परमेश्वर ने मनुष्यों को शुरू में बनाया था कि जीवन का सांस दिया था, यहाँ पे भी अगर आप इस पूरे चैप्टर को पढ़ेंगे, और मैं चाहता हूँ कि हमारे दर्शक इस चैप्टर को घर में पढ़ें, यहेजकेल उसका सैंतीसवां चैप्टर, क्योंकि इसमें परमेश्वर ने बहुत स्पष्ट तरीके से बताया है कि जब परमेश्वर वो समय आएगा तो हमें दोबारा जीवन देगा।
जी।
और इसलिए चौदह आयत कहती है कि और मैं तुम में अपना आत्मा समाऊंगा। जैसे शुरू में परमेश्वर ने प्राण दिए थे, वैसे ही परमेश्वर फिर से एक नया जीवन हमें देगा और कहता है और तुम जियोगे और तुमको तुम्हारे निज देश में बसाऊंगा।
यस, ब्रेथ ऑफ लाइफ।
ये परमेश्वर का वादा है कि हम दोबारा जिएंगे, वो हमें फिर से नई आत्मा देगा और हम फिर से नए जीवन में प्रवेश करेंगे।
फिर से जी।
इसलिए मृत्यु विश्वासियों के लिए भय का नहीं बल्कि परमेश्वर के नज़दीक जाने का कारण है। इसलिए मैं आपसे कहना चाहूँगा, मृत्यु से डरे नहीं बल्कि परमेश्वर पे भरोसा रखें, वो आपको एक नया जीवन देगा।
तो हमें पास्टर जी, आपने इन सवालों का बहुत अच्छे से जवाब दिया और हमें मृत्यु से बिल्कुल डरना नहीं चाहिए। जब हम ईश्वर में विश्वास रखते हैं तो फिर हमें मृत्यु के मृत्यु हमारे लिए लाभ है, क्योंकि जब हम फिर जी उठेंगे हम उनका चेहरा देखेंगे और इसमें हमें खुश रहना चाहिए। हम आपको बहुत धन्यवाद करते हैं इसके लिए। आ, हम इस कार्यक्रम को अंत करने के लिए प्रार्थना करना चाहेंगे। पास्टर डेविड, क्या आप?
आइए हम प्रार्थना करेंगे। सेनाओं के पवित्र प्रभु, हम धन्यवाद देते हैं इस विषय के लिए जो आपने आज समझने में हमारी मदद करी। हम सबको पवित्र आत्मा का दान दें ताकि इसे हम समझ सकें और उन लोगों को भी जो आज इस कार्यक्रम को सुनते हैं अपने पवित्र आत्मा से परिपूर्ण करें ताकि वो मृत्यु से डरे नहीं बल्कि प्रभु यीशु मसीह में विश्वास करके अनंत जीवन को हासिल करें। हम सारी बातों के लिए आपको धन्यवाद देते हैं और इस प्रार्थना को मसीह यीशु के नाम में होकर मांगते हैं, आमीन।
पास्टर डेविड, आपको बहुत धन्यवाद, आप यहाँ पर आए, हमें बाइबल में से इतना बताया, हमें मृत्यु के बारे, मनुष्य के मृत्यु के बारे में।
Thank you.
हम मनुष्य होते हुए हम मृत्यु से इतना डरते हैं, पर आपने बहुत अच्छे से बताया भगवान ने हमें क्या बाइबल में दिया है, उसके लिए बहुत धन्यवाद। मैं अपने दर्शकों को भी बहुत धन्यवाद कहना चाहती हूँ। अब मैं चाहती हूँ कि आप हमारा कार्यक्रम देखते रहे और हम आप आपके लिए प्रार्थना करेंगे। यीशु मसीह आपके साथ हमेशा हो, आपको सुखी रखे और प्रभु आपको आशीष दे। आमीन।